नमस्कार, जय हिंद। आप लोग देख रहे हैं एक्सप्लोसिव स्टडी पॉइंट्स। आज का जो टॉपिक है Origin Of Birds, वर्ड का Origin कैसे हुआ उसके बारे में आज समझना है। और आज का जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है, समझ में भी आएगा, काफ़ी इजी टॉपिक है। एंड साथ ही साथ एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो one of the most VVI topic होता है क्वेश्चन बनाने के लिए। तो ये सारे क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में दिख सकते हैं, तो इसको ध्यान से सुनिएगा सारी बातों को। और हाँ, ये जो नोट्स है मेरे खुद के बनाए हुए नोट्स है, ये नोट्स आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, उसका लिंक जस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जा कर के ज्वाइन करिए, फाइल सेक्शन में जाइए, then Telegram group में जो पीडीएफ है डाउनलोड करके। तो पहले इसको समझना ज़रूरी है। और शॉर्ट नोट्स का सबसे बड़ा फ़ायदा रिवीजन, रिवीजन करने में काफ़ी कम समय लगता है और आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें याद होती है, यही फ़ायदा होता है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो को हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। class Aves हम लोग पढ़ रहे थे। class Aves में हमने class Aves के बारे में पढ़ लिया था। class Aves के General Charecters एंड क्लासिफिकेशन सारे ऑर्डर्स हमने पढ़ लिए थे और ख़त्म कर दिए थे। तो आज अगला टॉपिक है, ठीक है, तो Origin Of Birds, वर्ड्स की उत्पत्ति कैसे हुई और वर्ड आखिर आए तो आए कहाँ से। देखिए, दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उनके पीछे एक रहस्य है, उनके पीछे एक साइंस है और उस साइंस को समझना ज़रूरी है। वर्ड्स जैसे कि हो गए हमारे जो पक्षी देखते हैं हमारे आसपास, उनके पीछे भी तो, उनके भी तो कोई पूर्वज होंगे। ये लोग आए तो आए कहाँ से, ये भी तो पता होना चाहिए। तो इनका एवोल्यूशन कैसे हुआ, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ह्यूमन, हम लोग को कहा जाता है ना कि हम लोग के एंसेस्टर बंदर थे, बंदर से इवॉल्व करते करते हम लोग होमोसेपियंस की कैटेगरी में आए, तो हम लोग ह्यूमन इवोल्यूशन पढ़ते हैं। ठीक उसी तरीके से हम लोग आज वर्ड का एवोल्यूशन पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला जो पॉइंट आप देखेंगे, इनके डेफिनेशन आप लोग एग्जाम में आएगा तो इनका डेफिनेशन जरूर लिखिएगा, लिखना मत भूलिएगा कि Origin Of Birds से आप क्या समझते हैं। तो Origin Of Birds का काफ़ी सिंपल सा मीनिंग होता है, इनके नाम में ही बहुत आसानी से आप बता सकते हैं कि जो टाइम टू टाइम वर्ड्स का इवोल्यूशन होते गया, चीज़ें डेवलप होते गई एडेप्टेशन के बेसिस पे, एंड जो शरीर में परिवर्तन आते गया, बॉडी चेंजेस होती गई, वही सारी समअप को हम लोग इसको कहते हैं Origin Of Birds, ठीक है। तो इनको हम लोग Evolution of Birds भी कहते हैं इस टॉपिक्स को। पहला जो लाइन है, a study of birds is known as ornithology. ये तो आपको बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। पक्षी के अध्ययन को, स्टडी ऑफ बर्ड्स को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। सेकेंड पॉइंट देखिए, इस Origin, इस टॉपिक को समझने के लिए आपको सबूत चाहिए।
ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल कोई बंदा क्राइम किया है, उस पर आपने एक एफ आई आर कर दिया, वो जाएगा कोर्ट में, लेकिन आपके पास सबूत नहीं है तो क्या होगा, वो बंदा छूट जाएगा। क्राइम किया है लेकिन वो छूट जाएगा, आपके पास कोई सबूत भी तो होना चाहिए। वही वाली बात है, Origin Of Birds हम लोग पढ़ने जा रहे हैं तो बिना सबूत के, बिना एविडेंस के हम लोग इसको समझ ही नहीं सकते इस टॉपिक को। तो हम लोग कुछ एविडेंसेस देखेंगे, कुछ सोर्सेस देखेंगे जिससे आपको पता चलेगा कि हाँ बर्ड्स के जितने भी पूर्वज थे, एंसेस्टर थे, ये थे और ऐसे ऐसे इनमें चीज़ें हुई जिससे परिवर्तन होते गया। पहले के पक्षी नहीं उड़ते थे, फिर उड़ने लगे। सारी थ्योरी दी गई है और थ्योरी बहुत सारे साइंटिस्ट ने मिलके दी है। कुछ का थ्योरी जो है पास हो गया, कुछ का थ्योरी एक्सेप्ट करते हैं सभी वर्ल्ड वाइड, लेकिन कुछ का थ्योरी फेल हो गया कुछ रीज़न की वजह से। तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा था इस टॉपिक पे कि Origin Of Birds आखिर हुआ तो हुआ कैसे। काफ़ी ज़्यादा साइंटिस्ट है, सभी साइंटिस्ट के नाम यहाँ पर हमने लिख दिए हैं। श्रोन, ग्रेगोरी, ग्रेगोरी हैं एंड स्ट्रेनर, ये सभी क्या हैं, ये साइंटिस्ट का नाम यहाँ पर हमने लिखा है। एंड सबसे मेन आपके जो याद रखना है टी एच हॉक्सेली। तो ये जो हैं कुछ साइंटिस्ट हैं, इनके थ्योरी के बेसिस पे हम लोग इस टॉपिक को पढ़ते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग कुछ जनरल बातें कर लेते हैं, जनरल इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। उसके बाद हम इनके एविडेंसेस को तीन कैटेगरी में बांटेंगे, एनाटोनॉमिकल, एम्ब्रायोलॉजिकल एंड प्लेनेटोलॉजिकल। ठीक है, ये क्या है, इनके तीन कैटेगरी हैं और तीनों को हम लोग एक एक करके इनके सबूत को, एविडेंस को देखेंगे। पहले कुछ जनरल बातें, तो पहला लाइन हमने बताया study of word is known as ornithology. हमारे जो सोर्स हैं, कहाँ से कौन से सोर्स को देख करके आप बता सकते हैं कि हाँ ये हमारे पुराने समय में बर्ड्स के पूर्वज रहे होंगे। कुछ तो सोर्स होना चाहिए, कुछ तो एविडेंस होना चाहिए। तो सबसे बड़ा जो सोर्स है वो है, इनका नाम आप जानते ही होंगे, Archaeopteryx. Archaeopteryx जो है ये सबसे बड़ा सबूत है जो बताता है कि हाँ बर्ड का Origin कैसे हुआ, बर्ड के सबसे पुराने पूर्वज कौन हैं। इनको ही वर्ल्ड का सबसे पुराना पूर्वज माना जाता है। इन्हीं से वर्ल्ड इवॉल्व हुआ है और आज के डेट में जितनी भी पक्षियां हैं इन्हीं से न कहीं ना कहीं इन्हीं से इवॉल्व, इनका इवोल्यूशन हुआ है। ठीक है, तो सोर्सेस जो हैं वो फॉसिल फ्यूल्स, अभी ये फॉसिल फ्यूल्स के रूप में पाया जाता है क्योंकि ये जो पक्षी का नाम लिखा गया है एक्सटिंक्ट हो चुका है, तो अभी इसका जो हड्डी वगैरह है बहुत पुराना फॉसिल्स ही पाया जाता है और उसी फॉसिल्स को बहुत सारे साइंटिस्ट ने क्या करा, अध्ययन करा, तो उससे क्या पता चला कि हाँ ये हमारे बर्ड्स के पूर्वज एंसेस्टर रहे होंगे। ठीक है, Archaeopteryx.
और ये Archaeopteryx जुरासिक पीरियड में पाया जाता था। जुरासिक पीरियड आप जब बायोलॉजिकल टाइम स्केल पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा जुरासिक पीरियड किसको कहते हैं। फॉर जनरल इंट्रोडक्शन में बता दूं, जुरासिक पीरियड 140 मिलियन ईयर एगो को कहते हैं। 140 मिलियन ईयर्स पहले की बात करी जा रही है तब ये पाया जाता था, लेकिन अभी इसका कोई अस्तित्व नहीं है, ये धरती पे नहीं है, एक्सटेंड हो चुका है और फॉसिल्स के रूप में पाया जाता है, मतलब हड्डी वगैरह के रूप में पाया जाता है। तो इसकी स्टडी करने पे अब पता चला कि ये हमारे वर्ड्स के क्या हैं, पूर्वज हैं। और ये जो Archaeopteryx है, याद करो मैंने रेप्टाइल्स वाले चैप्टर में इनके बारे में पढ़ा दिया था। तो ये जो रेप्टाइल्स एक तरीके का है, ठीक है, Archaeopteryx जो है एक तरीके का रेप्टाइल्स है। और तो आप लोग सीधा सा यहाँ पर कह सकते हैं कि जो class Aves है, वर्ड्स है, उसका जो इवोल्यूशन हुआ है वो क्लास रेप्टाइल्स से हुआ है, ठीक है। इनके जो पूर्वज हैं वो रेप्टाइल्स हैं, तो इनका इवोल्यूशन कहाँ से हुआ है, तो रेप्टाइल से हुआ है। और एक बहुत अच्छी कहावत है, कहा गया है, इस कहावत को देखिए, ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स, इन्हीं को ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स कहा गया है। मतलब रेप्टाइल्स को ग्लोरीफाइड किया गया, उसके बाद ही वर्ड्स बने हैं। पहले रेप्टाइल्स आए होंगे, फिर रेप्टाइल्स से इवोल्यूशन होते होते क्या बने हैं, वर्ड्स class Aves बना है। तो इसीलिए ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स इनको भी कहा गया है, ठीक है। और कहने वाले जो साइंटिस्ट थे, इनका थ्योरी था टी एच हॉक्सली, जो भी इनका प्रोनाउंसिएशन होगा आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। तो Archaeopteryx जो कि एक रेप्टाइल्स था, और रेप्टाइल से ही वर्ड का एवोल्यूशन हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अभी Archaeopteryx के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। Archaeopteryx में कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोग ध्यान दीजिएगा, जैसे कि Archaeopteryx जो वर्ड है, इनकी खोज किनके द्वारा की गई थी, इनके जो फॉसिल्स हैं उनके कौन किसने खोजा था, उनका नाम बताइए। तो आप बोलिएगा एंड्रयू वैगनर। एंड्रयू वैगनर ने Archaeopteryx के बारे में दुनिया को बताया था और 1861 में इन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया था, ठीक है। तो इनके नाम को याद रखिएगा, आपके जो है वो बनता है ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वहाँ पे काम आ सकता है। तो Archaeopteryx के जो साइंटिस्ट बताने वाले थे वो एंड्रयू वैगनर थे। 1861 में इन्होंने ऐसा बताया था और ये जुरासिक पीरियड में पाया जाता था। और इनका जो देखिए कुछ फीचर्स था, Archaeopteryx में कुछ ऐसा फीचर्स देखा गया जो कि आज के टाइम में जो वर्ड्स है ना, उनके फीचर्स से, उनके फीचर्स से मैच खाते हैं। कुछ ऐसा फीचर देखा गया, क्योंकि Archaeopteryx एक रेप्टाइल्स है और वर्ड्स हमारे एक Aves है और इनमें सिमिलर फीचर्स पाई गई, तो इसकी इसीलिए हम Archaeopteryx को कहते हैं connective link between class Aves and class reptiles, ऐसा भी कहा जाता है। आगे हम उस पर चर्चा करेंगे। फिलहाल यहाँ पर ये जो दोनों पॉइंट है इसको ध्यान दीजिए। इनका जो बिक होता है, बिक में तीथ पाया गया था। इनके फोटो को आप देखिएगा तो आप गौर से देखिए, यहाँ पे इनके जो बिक है, बिक मतलब चोच, इनके चोच में तीथ पाई जा रही है, दांते हैं, लेकिन आज के जो कौवा मैना हैं, जितने भी बर्ड्स हैं, उनके बिक्स में दांत नहीं पाई जाती है, नहीं पाई जाती ना। आपने देखा है किसी को दांत, तोता का दांत कभी देखा है? नहीं, उनका चोंच होता है, आपने नहीं देखा होगा। तो इनमें देखिए ये तीथ पाई गई, बिक्स में तीथ पाई गई, तो इसके बेसिस पे हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके बेसिस पे हम लोग कह सकते हैं कि Archaeopteryx जो है एक तरह का रेप्टाइल्स है। ये पहला फीचर दर्शाता। अब Archaeopteryx का जो दूसरा फीचर्स है उस पर बात करते हैं। ये आप देख रहे होंगे फोर लिम्ब लेग्स, तो यहाँ पर एक करेक्शन करना है आप लोगों को। देखिए बात कुछ यूँ है, ये जो Archaeopteryx का जो दूसरा फीचर है, इनका जो फोर लिम्स होता है, अब कोई भी जानवर ले लो, बर्ड्स ले लो या रेप्टाइल्स ले लो, क्योंकि हम लोग कंपेरिजन भी कर रहे हैं दोनों में, तो बर्ड्स ले लो या रेप्टाइल्स ले लो, उनमें टोटल चार लिम्स प्रेजेंट होते हैं, चार हाथ पैर प्रेजेंट होते हैं, दो आगे दो पीछे, ठीक है। लेकिन Archaeopteryx में क्या होता है, इनका जो फोर लिम्स होता है वो जैसे ही देखेंगे इनका फोर लिम्स, फोर लिम्स मतलब इनका पंख, देखिए इनका फोर लिम्स होता है मॉडिफाई हो जाता है। जैसे जैसे ये बड़ा हुआ है, Archaeopteryx बच्चा से बड़ा हुआ है, एडल्ट फेज में जाता है, इनका फोर लिम्स मॉडिफाई हो जाता है और विंग्स बनाता है, पंख का रूप ले लेता है। इनका पंख आप देख ही पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इनमें ये सारी चीज़ें होती है। तो ये जो सेकेंड फीचर्स है वो किन से मैच खा रहा है, पंख किन के होते हैं, बर्ड्स के होते हैं। तो देखिए पहला फीचर जो है वो रेप्टाइल से मैच खा रहा है, बिक में टीथ रेप्टाइल्स की ही प्रेजेंट होती है। जितने भी रेप्टाइल्स देखेंगे उनके अंदर टीथ पाई जाती है, उनके दांत होते हैं, जैसा कि मगरमच्छ ले लो उनका दांत होता है, ठीक है। और भी बहुत सारे रेप्टाइल्स हैं, सभी में दांत पाई जाती है, लेकिन जितने भी class Aves है उसमें दांत नहीं पाई जाती है। तो पहला जो स्टेटमेंट है फीचर्स है वो रेप्टाइल्स वाला है, दूसरा जो फीचर्स है वो class Aves बर्ड्स वाला है। इसीलिए Archaeopteryx को कनेक्टिव लिंक बिटवीन बर्ड्स भी कहा जाता है। हमने ये वाला बात कह दिया आपको, connective link between Aves and reptiles इसको कहा जाता है, ओके। और इसकी खोज जो है, ये स्टेटमेंट कब दिया गया था, नाइनटीन सेंचुरी में दिया गया था। नाइनटीन सेंचुरी क्या होता है, नाइनटीन सेंचुरी अठारह, ये अठारह सौ इकसठ है ना, इसको नाइनटीन सेंचुरी में गिनेंगे। अठारह सौ के बाद जितनी भी टाइम आती है नाइनटीन सेंचुरी होती है। जैसे कि हम लोग अभी दो हज़ार बीस, दो हज़ार बाईस कर रहे हैं, तो हम लोग का जो सेंचुरी चल रहा है इक्कीसवीं सेंचुरी चल रहा है, ठीक है। उसी तरीके से नाइनटीन सेंचुरी में इसकी खोज करी गई थी और ये सारी स्टेटमेंट बताई गई थी। तो आप यहाँ से इतनी चीज़ें जो मैंने बताई उनसे बस एक कंक्लूजन निकालेंगे कि Origin Of Birds जो हुआ है वो रेप्टाइल से हुआ है, ठीक है। और रेप्टाइल्स में भी आपसे पूछा जाए तो किससे, तो आप बताइएगा Archaeopteryx से हुआ है, ठीक है। और डायनासोर्स भी माने जाते हैं इनके पूर्वज, क्योंकि डायनासोर्स के कुछ जो फीचर्स हैं बर्ड से मिलते जुलते हैं, तो डायनासोर्स जो हैं, डायनासोर्स थेरोपोड्स, उनको भी इनका एंसेस्टर माना जाता है। और ख़ास बात यह कि डायनासोर्स भी हमारा एक तरह का रेप्टाइल्स ही था। तो वंस अगेन मैं फिर से कंक्लूड करना चाहता हूँ कि ये जो Origin Of Birds हुआ है टोटली रेप्टाइल से हुआ है। ओके, डायनासोर्स ले लो या फिर Archaeopteryx ले लो, दोनों एक तरह के रेप्टाइल्स ही हैं। डायनासोर्स को भी दो कैटेगरी में बांटा जाता है, avian dinosaurs and non avian dinosaurs. Avian dinosaurs में क्या होगा, बर्ड लाइक सिमिलरिटी पाई जाएगी, देखिए, एंड नॉन एवियन डायनासोर्स। तो डायनासोर्स भी अगेन ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, तो इनके फॉसिल्स के माध्यम से हम इनके बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर ये सारी चीज़ें कवर हो गई होगी, काफ़ी टाइम लेकर हमने समझाया है। तो वही वाली बात हो गई, कुछ सिमिलरिटी जो होगी, सिमिलरिटी देखिए, कुछ सिमिलरिटी रेप्टाइल्स वाली बर्ड्स में है, कुछ बर्ड्स वाली सिमिलरिटी रेप्टाइल्स में है, इसीलिए दोनों को connective links between reptiles and birds Archaeopteryx को माना जाता है। कुछ जैसे कि कुछ सिमिलरिटीज आपको अगर पूछा जाए बताओ क्या क्या दोनों में सिमिलर है जिसके माध्यम से तुम कह रहे हो कि ये बर्ड का Origin Reptiles हुआ है, तो कुछ से यहाँ पर पॉइंट्स लिखे गए हैं। जैसे कि देखिए हॉलो न्यूमेटाइज्ड बोन्स, दोनों का जो बोन्स था, हड्डी था, वो हॉलो था, खोखली टाइप की थी। रेप्टाइल्स के कुछ एनिमल्स में ऐसी चीज़ें देखी गई कि उनकी हड्डी कैसी थी, हॉलो थी, ठीक है, और न्यूमेटाइज्ड बोन हड्डी थी। ओके, दूसरा पॉइंट, इनके जो डाइजेस्टिव सिस्टम थी उनमें गैस्ट्रोलिथ प्रेजेंट था, दोनों में ये कुछ रेप्टाइल्स में प्रेजेंट थे और बर्ड्स में तो हैं ही, तो ये भी जो है दोनों में कॉमन फीचर्स है, सिमिलरिटी है। देखेंगे आ, इनका जो फोर लिम्स है और हिंड लिम्स, आपको भी पता है जब बच्चा रहता है कोई भी, जैसे कि कोई बर्ड्स हैं तो उनकी टोटल चार लिम्स प्रेजेंट होती है। ओके, आपको तो इतना पता है। तो इनका जो फोर लिम्स होता है या हिंड लिम्स होता है वो मॉडिफाई हो जाता है, एक लेग्स के रूप में बन जाता है, और जो बच जाता है दो फोर लिम्स वो फिर क्या हो जाता है, क्लाउड हो जाता है, और साथ ही साथ विंग्स के फॉर्म में मॉडिफाई हो जाता है। आपने इनका विंग्स देखा है ना, विंग्स जब बच्चा रहता है तो कोई पंख नहीं होता है, वो फोर लिम्स के रूप में होता है, ठीक है। फिर फर्दर वो आगे चल करके मॉडिफाई हो करके डेवलप हो करके बन जाता है। तो ये Archaeopteryx में भी देखा जाता था जो इनके एंसेस्टर हैं, एंड आज के बर्ड्स में भी ये देखा जाता है। तो ये भी सिमिलरिटीज़ है एक तरीके से। फोर लिम्स क्लॉड होते हैं, क्लॉड मतलब होता है पंजा, और इनका जो टेल्स होता है बोनी होता है, मतलब टेल्स में हड्डियाँ प्रेजेंट होगी और टेल लंबा होगा, लॉन्ग होगा। ओके, ये पॉइंट्स भी कहीं ना कहीं हम लोगों को दर्शाता है, दिखाता है कि हाँ Archaeopteryx जो है वही हमारे बर्ड्स के एंसेस्टर है। थर्ड पॉइंट आप लोग देखेंगे नेस्ट बिल्डिंग।
घोंसला बनाकर पक्षी रहती है, लेकिन कुछ रेप्टाइल्स भी ऐसे पाए गए थे जो कि इस तरह के नेस्ट बिल्डिंग बना करके रहना पसंद करते थे, कुछ रेप्टाइल्स, ठीक है। तो फीचर्स कुछ सिमिलर सिमिलर मिल जाएंगे। ब्रूडिंग बिहेवियर दोनों में देखी गई थी कुछ रेप्टाइल्स में एंड यहाँ पे। चलिए एक एक करके हम जब एविडेंस पढ़ेंगे ना तो सब आपको ये सारी चीज़ें मैं अगेन फिर से पढ़ाऊंगा। तो ये, अ, फॉर जनरल इंट्रोडक्शन के लिए दो चार पॉइंट यहाँ पर लिख दिया है, इसको आपको डिटेल में पढ़ना है ये सारी चीज़ें। अब आते हैं मेन टॉपिक, इनके एविडेंसेस देखते हैं जिनके बेसिस पे आप कह सकते हैं कि हाँ सबूत मेरे पास है, मैं प्रूव कर सकता हूँ कि ये सारे जो Origin हुआ है वर्ड का इनके बेसिस पे हुआ है, ठीक है। कुछ सबूत हम दिखाते हैं, एविडेंस आप देखिए। और ये जो एविडेंस है मेरा नहीं है, बड़े-बड़े साइंटिस्ट ने ऐसा खोज करा है, उसको ही हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कुछ और भी एनिमल्स के एग्जाम्पल लिख सकते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए Origin Of Birds किनसे हुआ है, तो आप तो सबसे पहले नाम में आना चाहिए Archaeopteryx एग्जाम्पल में, इनके भी नाम आप लोग लिख सकते हैं, दोनों का दिया गया एग्जाम्पल, ठीक है। सेगिसॉरस हो गया, ये सभी क्या है, इन्हीं के एग्जाम्पल है। माना जाता है कि इनसे बर्ड की उत्पत्ति Origin हुआ है। तो एग्जाम्पल में लिए दो चार, दो तीन वर्ड्स का आप लिख लीजिएगा। और टी एच ऑक्सिली ने एक चीज़ बताया था कि वर्ड का जो एवोल्यूशन हुआ है वो सौरोपसीडा से हुआ है, सौरोपसीडा, जो कि बाद में चल के ये नकार दिया गया, बहुत सारे लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया। अब हम लोग आगे देखते हैं। सबसे पहले इनके जो सबूत हैं जिनसे हमको पता चलता है कि हाँ वर्ड्स की Origin कैसे हुई है, तो इनके सबूत को हम लोग तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, ठीक है। पहला तो है एनाटोन, अ, पहला तो है एनाटॉमिकल एविडेंसेस, दूसरा है एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंसेस एंड थर्ड में है प्लानिटोलॉजिकल एविडेंसेस। क्या है? प्लानिटोलॉजिकल एविडेंसेस। तो एक एक करके तीनों को समझें। देखिए तीनों का नाम में ही आपको समझ में आ रहा होगा कि एनाटोनॉमिकल एविडेंसेस में क्या-क्या चीज़ें आती है। एनाटॉमी आपने पढ़ा होगा, एनाटॉमी में हम लोग पढ़ते हैं हड्डी वगैरह ये सारी चीज़ें। इनमें एनाटोनॉमिकल एविडेंसेस में ज़्यादातर आपको हड्डी या स्केलेटन के बारे में देखना होगा। एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंसेस कौन से एविडेंसेस होंगे, जिनमें एम्ब्रायोलॉजी से रिलेटेड जो फर्टिलाइजेशन होता है, रिप्रोडक्शन होता है, क्लीवेज होता है, ये सारी प्रोसेस एम्ब्रायोलॉजी वाली जितनी भी प्रोसेस होती है उनमें हम लोग एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंसेस में देखेंगे। एंड प्लानिटोलॉजिकल एविडेंसेस में आप लोग देखेंगे प्लानिटोलॉजी, सुना होगा नाम आपने, ठीक है। पुराने जो चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं उनके बारे में देखेंगे, कंपेयर करेंगे।
बेसिकली इस एविडेंसेस में क्या करेंगे हम लोग, कंपैरिजन करेंगे बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स का। यहाँ पर दोनों को देखेंगे कि दोनों में क्या सिमिलर चीज़ें हैं, वही सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर लिखे हैं। सिमिलैरिटी दोनों का है जो लिखा गया है। तो एना-, पहला हम लोग देखते हैं एनाटोनॉमिकल एविडेंसेस, जिससे पता चलता है कि हाँ वर्ड की उत्पत्ति ऐसे हुई होगी। सबसे पहले एक्सोस्केलेटन, आप लोग हेडिंग डालिएगा एक्सोस्केलेटन। तो एक्सोस्केलेटन का कॉन्सेप्ट आप लोग जानते ही होंगे। एक्सो मतलब बाहर, स्केलेटन मतलब हड्डी। तो वैसे एनिमल जिनके हड्डी बाहर पाई जाती है उस एनिमल को एक्सोस्केलेटन कहते हैं। तो इनके बॉडी पे यहाँ पर जब मैं लिखा हूँ तो यहाँ पर आप लोग दोनों को मान के चलिएगा, रेप्टाइल्स प्लस बर्ड्स, दोनों के ही हम फीचर्स यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो जितने भी रेप्टाइल्स या बर्ड्स होंगे उनके बॉडी पे जो एक्सोस्केलेटन देखा गया उनमें स्केल्स दोनों में कॉमन थे। स्केल्स मैंने पिछली वीडियो में भी बहुत बार डिस्कस करा है, अभी भी बता दे रहा हूँ। स्केल्स एक तरह का कवरिंग होता है, ठीक है, बॉडी के ऊपर। तो देखिए ये स्केल्स जो है रेप्टाइल्स में भी देखा गया और class Aves जो वर्ड है उनमें भी देखा गया, तो दोनों में देखा गया। इस बेसिस पे हम लोग कह सकते हैं कि रेप्टाइल से ही बर्ड आया है दुनिया में, ठीक है। जो इनके स्केल्स थे वो किस तरह के थे, हॉर्नी एपिडर्मल सेल्स। एपिडर्मल मतलब होता है स्किन के ऊपर जो कवरिंग पाया जाता है, एपी मतलब क्या होता है ऊपर, डर्मल मतलब त्वचा। तो त्वचा के ऊपर पाने जाने वाले स्केल को एपिडर्मल स्केल्स कहते हैं। तो इनको बॉडी पे एपिडर्मल स्केल्स पाई गई, देखी गई दोनों में, दोनों में ये कॉमन था। हर एक खास चीज़ें थी। जितने भी रेप्टाइल्स, कुछ रेप्टाइल्स को ऐसा देखा गया, जितने भी रेप्टाइल्स थे और कुछ बर्ड्स हैं उनमें एक ऐसा फीचर्स देखा गया कि वो अपने जो स्केल्स था ना उसको शेड मतलब शेड मतलब जानते हैं, शेड कर देते थे और रिप्लेस कर देते थे, नया स्केल्स आ जाता था, ठीक है। पतझड़ सुना है, शेडिंग ऑफ पतझड़ ये वाली, तो वही उसी तरीके से शेड कर देते थे और रिप्लेस कर देते थे। तो ये स्केल्स के बेसिस पे आप लोग बता सकते हैं। एक्सोस्केलेटन में और क्या क्या आ जाता है, फीदर्स। फीदर्स बोले तो पर या पंख, पंख देखा गया। Archaeopteryx जो अभी देखा हमने एग्जाम्पल के लिए लिया, ये कौन था, क्लास रेप्टिलिया का एक जानवर है, ठीक है। तो Archaeopteryx में भी पंख देखा गया और आज के जितने भी बर्ड्स हैं उनमें तो पंख देखा ही गया है, देखते ही हैं आप डेली। कबूतर जैसे कि मॉडर्न, ये सारे पक्षी जितने भी हैं सभी में पंख है। तो ये भी कॉमन फीचर हो गया ना रेप्टाइल्स का। Archaeopteryx में भी पंख था, इनमें भी पंख था, कॉमन फीचर हो गया। तो ये भी एविडेंस देता है कि हाँ इससे Origin हुआ होगा। ओके, तो यहाँ पर जो ये पॉइंट लिखा गया है दूसरा, उसको ध्यान देंगे।
ऐसा कहा जाता है कि रेप्टाइल्स में जो हॉर्नी स्केल्स था उनके बॉडी पे, देखिए रेप्टाइल्स के पूरे बॉडी पे स्केल्स की कवरिंग होती है, ठीक है, इनके स्किन के ऊपर स्केल की कवरिंग होती है। तो ऐसा कहा जाता है इनका हॉर्निंग स्केल्स था, वही बाद में धीरे धीरे मॉडिफिकेशन हुआ, जैसे जैसे एवोल्यूशन हुआ ना वही मॉडिफिकेशन होते गया, और मॉडिफिकेशन होने के साथ वही बाद में जब ये एविस फॉर्म में आता है, रेप्टाइल से एविस बनता है, तो वही जाके आगे फीदर्स बन जाता है। तो horny scales in reptiles is equal to feathers in birds, ठीक है, इससे, इसी से हमारा पंख बना है, जो उनका बॉडी के ऊपर जो लेयर था उसी से। ओके, अब आगे देखते हैं, इनके चोंच को देखते हैं। तो बीक, बीक जो होगा हॉर्नी सीथ प्रेजेंट होता है, दोनों में देखेंगे। जैसे कि कोई आप पक्षी ले लीजिए, कोई एग्जांपल में जो भी आपको फेवरेट है, पैरोट को ले लेते हैं या कोई भी, आप उनके जो बीक्स होता है, चोंच होता है, उन पे क्या पाएगा, हॉर्नी सीथ प्रेजेंट होता है एकदम, जो कि उनको एक तरीके से प्रोटेक्ट करता है उनके चोंच को। तो हॉर्नी सीथ वर्ड में प्रेजेंट होता है। और ये वाला जो बीक है ना, कछुआ में भी देखा गया, कछुआ कैसा था, रेप्टाइल्स था, और जितने भी पक्षी हैं उनमें भी हॉर्नी सीथ देखा गया। तो ये भी एक तरह का क्या है, एक तरह का कॉमन फीचर है ना, दोनों में सिमिलरिटीज है, तो ये भी लिख सकते हैं। और दोनों का स-, हाँ, जो पंजड़े होते हैं काफ़ी मजबूत होते हैं। क्लॉज जो होता है जिनमें अंगुलियां जुड़ी हुई होती है, वो जो होता है कैसे होता है, बहुत ही मजबूत होता है, तो ये भी आप लिख सकते हैं। ये सारे क्या हैं, एनाटॉमिकल एविडेंसेस में ये एक्सोस्केलेटन हमने देखा, ये सारे क्या है, सबूत है। तो एक्सोस्केलेटन सबूत हमने देख लिया, अब एंडोस्केलेटन सबूत देखते हैं। एंडोस्केलेटन मतलब, एंडो मतलब होता है अंदर, तो शरीर के अंदर पाई जाने वाली हड्डी। अब शरीर के अंदर पाई जाने वाली हड्डी दोनों में कैसे सिमिलर होगी उसको समझते हैं। फिलहाल ये हमारा स्कल, सबसे पहले स्कल पे ध्यान देते हैं। तो रेप्टाइल्स का स्कल और अपने class Aves का स्कल, दोनों में क्या समानताएं हैं, क्या सिमिलरिटीज है। तो दोनों का जो स्कल होगा वो वेल ओसिफाइड होगा, पहला पॉइंट। एंड दोनों के स्कल में डायप्स, कुछ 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 एनिमल्स में डायप्सिडा स्कल टाइप भी देखा गया, ठीक है, तो ये भी कुछ समानताएं हैं। और मोनोकंडाइलिक होते हैं, मतलब एक ओसिपिटल कोंडाइल प्रेजेंट होता है इनके जो खोपड़ी है, खोपड़ी के नीचे ओसिपिटल कोंडाइल आप जानते हैं ना कहाँ रहता है, ठीक है। इनके स्कल में तीन फीचर्स मैंने बताए। इनका स्कल जो होता है वेल ओसिफाइड होता है दोनों का, और डायप्सिडन टाइप का स्कल होता है, मतलब दो टेम्पोरल फोसा पाए जाएंगे।
और मोनोकॉन्डाइलिक होंगे, मतलब एक ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल पाया जाता है। देखिए दोनों में स्केलेरोटिक प्लेट्स देखे गए, स्केलेरोटिक प्लेट्स दोनों में देखे गए, ये भी कॉमन फीचर्स है, ठीक है। और पेक्टोरल एंड पेल्विक ग्रिडल दोनों में पाए गए और दोनों एक ही जैसे सिमिलर टाइप के थे।
नेक्स्ट लाइन को ध्यान से देखिए, यहाँ पर phalanges, number of phalanges are 2, 3, 4 and 5। Phalanges सबसे पहले समझना जरूरी है, होता क्या है। हाँ, अब अपने हाथ को देखिए, आपके हाथ में फिंगर्स प्रेजेंट है और फिंगर्स में कितने बोन्स प्रेजेंट है बस इतना गिन के बता दीजिएगा। तो आप गिनिएगा तो आपको टोटल 14 बोन्स मिलेंगे आपके फिंगर्स में, ठीक है। कितने जॉइंट्स है आपके फिंगर्स में? हर एक अंगुली में आपके 3 जॉइंट्स है, ऊपर मिडिल एंड लास्ट वाला 3 जॉइंट्स है ना। तो सिमिलरली ये तो हम लोग ह्यूमन की बात हो गई ना, हम लोग ह्यूमन में 14 पाया जाता है। सिमिलरली फ्लैंगिस जो रेप्टाइल्स हो गया या Aves हो गया, उनमें भी सेम देखा गया। उनकी जो अंगुलियां थी उनमें किसी किसी में 2 देखा गया, किसी किसी में 5 देखा गया, एक अंगुली में 5-5 देखा गया। इस तरीके से इनका फ्लैंगेस था, नंबर ऑफ बोन्स था इनके अंगुली में, ठीक है। फ्लैंगेस एक तरह का बोन्स ही होता है, अंगुली का आपका फिंगर्स का पार्ट्स होता है, क्लियर है। तो ये चीज़ें कॉमन देखी गई। रेप्टाइल्स में भी 4 होता है, Aves में भी 4 होता है, कुछ रेप्टाइल्स में 3 होता है, कुछ Aves में भी 3 होता है। इस तरीके से ये भी सिमिलरिटीज दर्शाता है।
तो ये एंडोस्केलेटन के बेसिस पे हमने इनको डिफ्रेंशिएट कर दिया, ठीक है। तो एनाटॉमिकल में दो टॉपिक हमने कवर कर लिया। अब देखते हैं इनके एलिमेंट्री कनाल, दोनों का जो एलिमेंट्री कनाल होता है वो कैसा होता है, ठीक है, डाइजेशन वगैरह कैसे करते हैं ये लोग। तो एलिमेंट्री कैनाल में गिजार्ड देखी गई कुछ एनिमल में, कुछ रेप्टाइल्स एंड कुछ बर्ड्स में।
तो first of all gizzard, gizzard को बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे गिजार्ड आखिर में होता क्या है। तो गिजार्ड सबसे पहली बात, ये एलिमेंट्री कैनाल का ही एक पार्ट होता है, आपके जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होता है उसी का एक हिस्सा होता है। इसका जो मेन काम होता है, आप जो भी खाना खाते हैं, रोटी खाया, मान लिया रोटी खाया आपने, अब वो रोटी को जो तोड़ने का जो प्रक्रिया होता है सारा ये गिजार्ड में ही होता है। तो बर्ड्स वगैरह भी कुछ भी खा लेते हैं जो मिलता है, तो उसको तोड़ना वगैरह का क्रिया गिजार्ड में ही होता है। तो ये गिजार्ड जो है ना दोनों जगह देखा गया, बर्ड्स में भी रेप्टाइल्स में भी। और ये लोग इतने ज़्यादा भुक्कड़ होते हैं कि बर्ड्स या फिर रेप्टाइल्स स्टोन्स को निगल जाते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे पाए जाते हैं नमूने, कुछ नमूने रेप्टाइल्स, कुछ Aves पाए गए जो आ, अपने अंदर स्टोन्स को भी निगल जाते हैं, तो ये इनमें क्षमता होती है।
तो कुछ एनिमल्स में गिजार्ड देखी गई जो कि हैबिचुअली सॉलोज स्टोन, जो कि जैसे कि रेप्टाइल्स की बात करी जाए तो क्रोकोडाइल में ये प्रेजेंट होता है और बर्ड्स में तो ये सारी चीज़ें देखी जाती है, ठीक है। Gizzard habitually swallowed stones. Rectum जो होता है वो क्लोकल अपर्चर में खुलता है। कहाँ पे खुलता है? रेक्टम इनका टर्मिनेट जाके ख़त्म हो, टर्मिनेट में क्या होता है? ख़त्म। तो इनका जो रेक्टम है वो क्लोकल अपर्चर में खुलता है, जाके अटैच रहता है, लास्ट पॉइंट होता है। ओके, अब क्लोकल अपर्चर क्या होता है मैंने बहुत बार बताया है, जहाँ से ये लोग अपना वेस्ट मटेरियल खाता है, पचाते हैं, वो निकालते हैं। क्लोकल अपर्चर ये एब्डोमिनल रीजन में ये क्लोकल अपर्चर प्रेजेंट होता है, पेट वाले के रीजन में। तो ये भी सिमिलरिटी हो गई एक तरीके से। देखिए यहाँ पर मेरा कहने का जो मतलब है, ये जितनी भी फीचर्स पाई जा रही है, ऐसा नहीं है कि सारे रेप्टाइल्स में इसी तरीके के फीचर पाई जाएगी, सारे बर्ड में इसी तरीके के फीचर पाई जाएगी, नहीं भाई। यहाँ पर हम लोग जो समझ रहे हैं ना, किस तरीके से समझ रहे हैं, कुछ वर्ड्स के और कुछ रेप्टाइल्स का फीचर यहाँ पर हम लोग मैच कर रहे हैं, उसी के बेसिस पे हम लोग कह रहे हैं, ठीक है। सारे वर्ड्स सारे रेप्टाइल्स एक ही जैसे थोड़ी होते हैं, कुछ में कुछ प्रेजेंट होता है, कुछ में कुछ एब्सेंट होता है। तो कुछ कुछ का हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं, जैसे कि क्रोकोडाइल का हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं बर्ड से, तो इस तरीके से हो गया। ओके, एनाटॉमिकल एविडेंसेस जो है उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। रिस्पायरेटरी सिस्टम, रिस्पायरेटरी सिस्टम इन लोग का कैसा था दोनों का, तो रिस्पायरेटरी सिस्टम दोनों में लंग्स देखी गई, ठीक है। मगरमच्छ में भी आप लंग्स ही देखेंगे, जैसे कि रेप्टाइल्स का एग्जांपल आप लोग ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, रेप्टाइल्स में तो बहुत सारे जो रेंगने वाले एनिमल्स होते हैं, और जैसे कि गिरगिट ही ले लीजिए या कोई और भी ले सकते हैं। क्रोकोडाइल में क्या पाया गया था? लंग्स पाया गया था, तो वो रिस्पायरेशन, उनके अंदर रिस्पायरेटरी ऑर्गन क्या था? लंग्स था, उसी के थ्रू ये अपना सांस एयर ले रहे थे, छोड़ रहे थे, ठीक है। तो रिस्पायरेटरी सिस्टम था, दोनों में लंग्स पाया जाता है। और class Aves में कल ही मैंने पढ़ाया कि जितनी भी पक्षी होती है उनमें जो रिस्पायरेटरी ऑर्गन होता है वो लंग्स होता है, तो दोनों, दोनों में लंग्स सिमिलरिटी पाई गई। अगला पॉइंट देखिए, दोनों में एयर सैक प्रेजेंट था। जैसे कि रेप्टाइल्स में एक एग्जांपल है कैमलियन, कैमलियन में ये एयर सैक प्रेजेंट था, सभी रेप्टाइल्स में नहीं होंगे ये एयर सैक, सभी रेप्टाइल्स में नहीं होंगे, लेकिन रेप्टाइल्स का एक कैमलियन है जिनमें एयर सैक देखा गया था। और आज के जितने भी वर्ड्स हैं उनमें एयर सैक आप देखते ही होंगे। ओके, अब देखते हैं, यहाँ पर ये गलत है, देखते हैं सर्कुलेटरी ऑर्गन, ये ब्लड जो फ्लो होता है, खून का जो प्रवाह, रक्त प्रवाह होता है शरीर में, सर्कुलेटरी सिस्टम इन लोग का किस तरीके से है।
तो जितने भी क्रोकोडाइल देखे था आपने, उनमें किस तरह का हार्ट पाया गया था? तो चार चेम्बर्ड का हार्ट पाया गया था। और पक्षी में किस तरह का हार्ट पाया जाता है? तो आप बोलेंगे Aves में भी चार चेम्बर्ड का ही हार्ट पाया जाता है। इसके बेसिस पे भी कहा जा सकता है Origin रेप्टाइल से हुआ है, ठीक है। चार चेम्बर्ड का हार्ट पाया जाता है। चार चेम्बर कुछ रेप्टाइल्स का यहाँ पर एग्जांपल है। क्रोकोडाइल में देखिए कितने चेम्बर का हार्ट पाया जाता है, चार चेम्बर्ड का। और बर्ड्स में तो पाया जाता है, कल ही पढ़ाया है। तो ये सिमिलरिटी है, दोनों में आरबीसी पाई जाती है और आरबीसी रेड ब्लड कार्पसल्स दोनों जो होते हैं वो न्यूक्लिएटेड होते हैं, मतलब न्यूक्लियस पाई जाएगी, न्यूक्लिएटेड आरबीसी पाई जाती है दोनों के बॉडीज में, रेप्टाइल्स एंड class Aves के बारे में। तो ये भी कह सकते हैं Origin का एक सबूत देता है, ठीक है। अब नर्वस सिस्टम देख लेते हैं जो कि ब्रेन से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो दोनों में 12 pair of cranial nerves present होते हैं, ठीक है। ब्रेन में 12 क्रेनियल नर्व्स प्रेजेंट होते हैं, उसी से सारे न्यूरॉन्स वगैरह जुड़ते हैं। तो कितने पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स होंगे दोनों में, रेप्टाइल्स एंड Aves में? तो 12 पेयर, 12 पेयर मतलब टोटल 24 क्रेनियल नर्व्स होंगे। एक्सक्रेटरी सिस्टम, यूरिन वगैरह कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो एक्सक्रेटरी सिस्टम के लिए किडनी प्रेजेंट होती है और उसी की मदद से इन लोग एक्सक्रेशन करते हैं। तो रिस्पिरेटरी ऑर्गन किडनी हो जाएगा। और ये लोग यूरोकोटेलिक होते हैं, मतलब यूरोकोटेलिक मतलब सिंपल सा होता है, वैसे एनिमल्स जो यूरिन मतलब टॉयलेट जो करते हैं तब यूरिन निकलता है, वैसे एनिमल्स को कहते हैं यूरोटेलिक, ठीक है। और इनका जो किडनी था class Aves में मेटानेफ्रिक एंड, uh, क्रोकोडाइल में मेटानेफ्रिक टाइप ऑफ किडनी पाई गई थी। किडनी के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, तो सबसे वेल डेवलप किडनी मेटानेफ्रिक होता है, ठीक है। और ये क्रोकोडाइल्स एंड Aves में देखा गया। तो यहाँ पर हम लोग का पहला एविडेंस टाइप खत्म हो जाता है। तो ये हम लोग फिनिश कर लिए। इनमें हमने बहुत सारे सिस्टम देखे, एक्सोस्केलेटन हो गया, एंडोस्केलेटन हो गया, रिस्पायरेटरी सिस्टम और एक्सक्रेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम के बेसिस पे हम लोग एविडेंस इकट्ठा करके समझ रहे थे। अभी एम्ब्रायोलॉजिकल बेसिस पे हम लोग समझते हैं। एम्ब्रायोलॉजिकल जो एम्ब्रायो होता है, बच्चा होता है, वो किस तरीके से सारी चीज़ें देखते हैं। तो जितने भी आपने देखे थे, कछुआ ले लो जो कि रेप्टाइल्स था और अदर रेप्टाइल्स, वो किस तरह के एनिमल्स थे, बच्चा पैदा कर रहे थे या अंडा दे रहे थे? तो आप बोलेंगे कछुआ जो रेप्टाइल्स है वो अंडा देता है। अब आप दूसरी तरफ देखिए, जितने भी बर्ड्स होते हैं, मुर्गी, डक और अदर बर्ड्स, वो अंडा देते हैं या बच्चा देते हैं? तो बोलते हैं वो भी अंडा देते हैं। तो दोनों में क्या होगा सिमिलरिटी, दोनों जो हैं ओविपेरस टाइप ऑफ एनिमल्स होंगे। क्या होंगे? दोनों में सिमिलरिटीज देखा गया, दोनों ओविपेरस एनिमल्स थे।
और दोनों का जो एग था ना, एग में भी सिमिलरिटी देखी गई, दोनों का अंडा एकदम सेम सेम रहता था, बस साइज में फ़र्क रहता था। ऑस्ट्रिच का अंडा बहुत ज़्यादा बड़ा और कुछ पक्षी का बहुत छोटा, तो साइज में फ़र्क रहेगा, लेकिन अंडा का जो टाइप होगा सेम सेम होगा। तो ओविपेरस पहला पॉइंट भी देखिए, फर्टिलाइजेशन दोनों का इंटरनल होता था, मतलब बॉडी के अंदर ये लोग फर्टिलाइजेशन करते थे। इंटरनल फर्टिलाइजेशन तो समझते ही होंगे। तो फर्टिलाइजेशन जो होता था, गैमेट्स का जो फ्यूजन होता था वो कहाँ होता था, बॉडी के अंदर में होता था। उसके बाद अंडा वगैरह बनता था, तो फिर अंडा निकलता था और अंडा निकलने के बाद बच्चा निकलता था। इस तरीके का प्रोसेस दोनों में देखा गया, रेप्टाइल्स में भी और क्या बोलते हैं बर्ड्स में भी। ओके, तो ये दोनों पॉइंट्स ध्यान में रखना है। और एग्स के बारे में तो मैंने डिस्कस करा ही, दोनों का सेम सेम रहता है, दोनों एनिमल ओविपेरस ही होते हैं। क्लीवेज जो देखा गया, जो डेवलपमेंट होता है एम्ब्रायो का, उसी को क्लीवेज कहते हैं। तो वो जो क्लीवेज होते जाता है वो किस तरीके का होता है, मेरोब्लास्टिक टाइप ऑफ क्लीवेज देखी गई दोनों में, मेरोब्लास्टिक एंड साथ ही साथ क्लीवेज टाइप जो था डिस्कोइडल टाइप की क्लीवेज देखी गई। कुछ रेप्टाइल्स एंड जितने भी आप देखते होंगे Aves, उनमें embryonic reptiles and birds have minute gill slit Jacobson's organs. अब इसका कहने का सीधा सा मतलब है एम्ब्रियोनिक रेप्टाइल्स मतलब एम्ब्रियोनिक मतलब होता है जब ये एम्ब्रियो के फॉर्म में रेप्टाइल्स या बर्ड्स होंगे, ठीक है। एम्ब्रियो और, और एडल्ट अलग होता है। तो जब ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में जितने भी रेप्टाइल्स या बर्ड्स, दोनों की बात कर रहा हूँ, एम्ब्रियोनिक स्टेज में होंगे तो उनमें आप ध्यान से देखेंगे तो गिल स्लिट्स पाई जाती है, गिल्स पाया जाता है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट होती है। लेकिन जैसे ही दोनों बड़ा होते हैं, समझदार होते हैं, एडल्ट होते हैं, सॉरी समझदार बोल दिया, मतलब जब एडल्ट होते हैं तो गिल स्लिट्स गायब हो जाता है दोनों में। तो ये भी सिमिलर टाइप की फीचर हो गई ना। तो एम्ब्रायोलॉजिकल एविडेंसेस बस इस, इतने ही याद रखने हैं आपको, याद रख लीजिएगा। सबसे ज़्यादा मेन जो एविडेंस है, सबसे ज़्यादा जो माना जाने वाला एविडेंस है, ये दोनों तो था ही, सबसे ज़्यादा जो आपको माना जाने वाला एविडेंस है, सबसे ज़्यादा पढ़ना है, ध्यान देना है, वो थर्ड एविडेंस पे देना है, जिसको प्लेनेटोलॉजिकल एविडेंस बोलते हैं। और इन्हीं में हम लोग Archaeopteryx को पढ़ते हैं। Archaeopteryx जो कि Origin हुआ है इसी से सारे वर्ड्स का, ठीक है, इन्हीं को पूर्वज माना जाता है, एंसेस्टर माना जाता है वर्ड्स का। तो Archaeopteryx का एक पक्षी था, Archaeopteryx में ही उनका नाम था Archaeopteryx लिथोग्राफिका। लिथोग्राफिका का मतलब होता है जिनमें पुरानी तरह की विंग्स, एंशिएंट मतलब पुराने ज़माने की जो विंग्स पाई जाती थी, पुराना जो विंग्स था, विंग्स का भी एवोल्यूशन हुआ है, ठीक है। पहले जो विंग्स हुआ करता था बहुत डिफरेंट था, बहुत डिफरेंट। आज के विंग्स दोनों का पंख मिलाएंगे, पुराने एंशिएंट टाइम का पंख, जितने भी बर्ड्स होते थे उनका पंख और आज के पंख में भी एवोल्यूशन हुआ है। तो वही।
सबसे पहली बार Archaeopteryx की खोज जर्मनी में की गई थी। जर्मनी में अगर एग्जैक्ट लोकेशन पूछा जाए तो आप बताइएगा बवेरिया में किया गया था। और Archaeopteryx का जब खोज हुआ गया, आ, उसी के माध्यम से पता चला कि हाँ Archaeopteryx ही बर्ड्स के पूर्वज हैं। जर्मनी में 1861 में ये हुआ था खोज, ठीक है। फिर फर्दर यही खोज को आगे बढ़ाया गया, स्टडी को आगे बढ़ाया गया। तो ये पहला फेज था, ये सेकेंड फेज था, थर्ड फेज था। इन तीन फेजों में Archaeopteryx पे काम किया गया, साइंटिस्ट ने काम किया और चीज़ें रिकलेक्ट की, और फिर आज हम लोग पढ़ रहे हैं वही सारी चीज़ें। इनको Archaeopteryx को कनेक्टिंग लिंक बोला जाता है रेप्टाइल्स एंड Aves में, ऑलरेडी डिस्कस कर दिया। इनके बॉडी को ऊपर स्केल्स देखी गई, जितनी भी पक्षी के पैर आप देखते होंगे स्केल्स होता है। इनके जो बोन्स पाए गए वो कैसे पाए गए, न्यूमैटिक टाइप का बोन्स पाए गए, दोनों में सिमिलर था, तो ये बोन्स हड्डी के बेसिस पे भी आप लोग कह सकते हैं। दोनों का टेल देखेंगे, डायनासोर्स का जो टेल्स है, क्योंकि डायनासोर्स भी एक तरह का रेप्टाइल्स है और उनको भी पक्षी का पूर्वज माना जाता था, तो डायनासोर्स का टेल लंबा होता था और उनके पूंछ में 20 के आसपास लगभग 20 कॉडल वर्टिब्री, 20 हड्डी पाई जाती थी, सिर्फ पूंछ में 20 हड्डी पाई जाती थी, ठीक है। तो टेल्स जो होता थे लंबे होते थे और उसमें 20 वर्टिब्री देखी गई। ऐसा कुछ कुछ वर्ड्स में, आज के जो वर्ड्स है उनमें देखा जाता है। तो ये भी बोल सकते हैं कि बताता है Origin कैसे हुआ है वर्ड्स का। पहला जो हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं ये जो है ना, यहाँ पर एक टॉपिक लिख लीजिएगा ऊपर में, टॉपिक अब आपको ये लिखना है reptilians character, reptiles characters in birds. तो कुछ रेप्टाइल्स के ये करेक्टर्स नीचे में दिए गए हैं जो कि बर्ड्स में देखे गए हैं, आज के जितने भी बर्ड्स हैं उनमें देखा जाता है। जैसे कि रेप्टाइल्स में स्केल था तो बर्ड्स में भी है, उनके पैर में, मुर्गी के पैर के ऊपर स्केल्स पाया जाता है, तो ये भी सिमिलरिटी है। और देखिए सर्विकल वर्टिब्री, जो सर्विकल रीजन, थ्रोट वाले रीजन में वर्टिब्री होती है, वहाँ पे 9 से 10 हड्डी पाई गई, ठीक है। सर्विकल वर्टिब्री जानते हैं ना, गर्दन के आसपास जो हड्डियाँ होती है उनको बोलते हैं। तो लेस देन 9 से 10 से कम वर्टिब्री वहाँ पर देखी गई, कुछ में 9 पाया गया, कुछ में 8 पाया गया, कुछ में 10। तो ये जितने भी रेप्टाइल्स थे इस तरह की सर्विकल वर्टिब्री देखी जाती थी, देखी जाती है। और यही फीचर्स हमारे कुछ बर्ड्स में भी प्रेजेंट है। पिजन में जैसे कि 7 सर्विकल वर्टिब्री प्रेजेंट होती है, तो ये रेप्टाइल्स वाला फीचर कुछ कुछ बर्ड्स में पाए गए हैं, ठीक है। और ये देखिए जितने भी रेप्टाइल्स का ब्रेन था काफ़ी सिंपल था, सिंपल ब्रेन और सिलेंड्रिकल टाइप ऑफ ब्रेन देखा गया था जितने भी रेप्टाइल्स थे। और वैसा ही ब्रेन हमारे जितने भी पक्षी हैं उनमें भी इसी तरह का ब्रेन देखा गया है। तो ये भी एक तरीके का क्या है, सिमिलरिटी है, ठीक है। आप आसान भाषा में बोल सकते हैं ये सभी रेप्टाइल्स वाला ये सब फीचर वर्ड चुरा लिया है <laughs> बोल सकते हैं, ठीक है।
इनके ब्रेन के बेसिस पे हमने बताया कि इनका ब्रेन सिंपल है, सिलेंड्रिकल है और इनका सेरिबेलम जो है हेमिस्फेयर टाइप का ब्रेन पाया जाता था। हेमिस्फेयर समझते हैं, स्फेयर का आधा को हेमिस्फेयर कहते हैं। तो हेमिस्फेयर टाइप ऑफ सेरिबेलम इनके देखी गई और अनएक्सपेंडेड सेरिबेलम देखी गई। जो इनका जो सेरिबेलम था वो एक्सपेंडेड नहीं हो सकता था, अनएक्सपेंडेबल सेरिबेलम था। तो ये कुछ जो फीचर्स देखे वो रेप्टाइल्स के थे और यही सारे फीचर्स हमारे आज के पक्षी में देखी जाती है। और भी फीचर्स हैं जैसे कि जिन जितने भी रेप्टाइल्स थे उनमें उनके स्टर्नम में कील नहीं प्रेजेंट थी। कुछ वर्ड्स ऐसे भी हैं जिनमें यही सेम फीचर देखा गया है, स्टेर्नम में कील नहीं प्रेजेंट हो गया, स्टेर्नम हड्डी में जो कील होता है वो एब्सेंट होता है। तो कुछ वर्ड में ऐसा देखा गया है। तो ये भी रेप्टाइल्स वाला फीचर्स वर्ड में देखा गया है। दो तीन चार कहने का मतलब है अंगुलियाँ, इनके बारे में ऑलरेडी मैंने जब मैं वीडियो को शुरुआत कर रहा था तो आपको डिस्कस कर दिया था, एकदम सेम टू सेम वहाँ पर लिखा हुआ है। अब देखिए कुछ ऐसे feature, avian characters of Archaeopteryx. Archaeopteryx में कुछ एवियन फीचर्स देखे गए, क्योंकि आपको मैंने बताया Archaeopteryx में दोनों के फीचर्स देखे गए, रेप्टाइल्स के भी एंड बर्ड के भी। तो रेप्टाइल्स वाले फीचर्स अभी हमने सारे पढ़ लिए, अभी Archaeopteryx में कुछ एवियन फीचर्स भी देखे गए हैं, ठीक है। और वो बर्ड वाले लक्षण, बर्ड वाले फीचर्स कौन-कौन से वो देखते हैं। तो, तो Archaeopteryx था, आपने देखा होगा पिक्चर, उनके पिक्चर पे बॉडी जो था कवर था, फीदर्स थे, मतलब उनके बॉडी पे पंख पाई गई थी और वही कवरिंग प्रदान कर रही थी। तो Archaeopteryx में ऐसा, अ, देखा गया था। और Archaeopteryx किस तरीके का था, रेप्टाइल्स था, तो रेप्टाइल्स में ये प्रेजेंट था। और आज की जितनी भी बर्ड्स हैं, बर्ड के फीदर्स हैं ना, पंख है ना, तो ये क्या हो गए, सिमिलरिटी हो गए। Archaeopteryx में एवियन करेक्टर्स भी प्रेजेंट है, पक्षी वाले लक्षण यहाँ पर करेक्टर्स देखिए बहुत सारे मिलेंगे। इनका फोर लिम्स जो है विंग्स में कन्वर्ट हो जाता है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था, जब छोटा-छोटा पक्षी का बच्चा होता है तो उनका फोर लिम्स होता है, मतलब छोटे-छोटे हाथ पैर होते हैं आगे वाले। वही जैसे ही एडल्ट बनता है वो मॉडिफिकेशन कर लेता है, उनका जो फोर लिम्ब है मॉडिफाई हो जाता है और पंख का रूप ले लेता है। तो ये Archaeopteryx में देखा गया था। और Archaeopteryx अगेन रेप्टाइल्स था, तो रेप्टाइल्स में ये देखा गया। और आज की जितनी भी पक्षियां हैं ये वाला फीचर्स देखते ही होंगे, उनके पास पंख होती है ना। टेल में रिक्ट्राइसिस प्रेजेंट है, ठीक है, टेल में रिक्ट्राइसिस प्रेजेंट है, मतलब इनके पूंछ पे क्या पाई गई थी, Archaeopteryx के पूंछ पे देखा गया था फीदर्स पाई गई थी। फीदर्स टेल्स को ही आर्किट्राइसिस कहते हैं, ओके।
मतलब पूंछ पे भी पंख नुमा पाया गया था। आगे देखते हैं, Archaeopteryx का जो दिमाग था, सॉरी इनका जो खोपड़ी था, स्कल, वो लार्ज था, क्योंकि एनिमल भी बड़े थे तो इनका स्कल कैसा था, लार्ज था, और इनमें एक कॉन्डाइल पाया गया था, मोनोकॉन्डाइलिक थे ये लोग। और ये फीचर्स आज के वर्ड्स में देखे गए हैं कि नहीं देखेंगे, आप बताओ। वर्ड्स का, बर्ड्स में कितने ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स होते हैं? आप बोलेंगे एक। कुछ वर्ड्स में एक मोनोकॉन्डाइलिक होते हैं कि नहीं होते हैं, तो बोलेंगे हाँ। तो ये वाला फीचर्स देखा गया है आज के वर्ड्स में। और इनके दोनों जॉ होते हैं जो बिक के रूप में मॉडिफाई हो जाते हैं। आप चोच देखते होंगे ना, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, और बीच में उनका टंग होता है। तो टू जॉ जो होते हैं बाद में जैसे ही बड़े होते हैं, एडल्ट फेज में आते हैं, वो बिक का रूप ले लेते हैं, ठीक है, बिक मॉडिफाई हो जाता है। ये फीचर्स Archaeopteryx में था और Archaeopteryx Reptiles था। और आज के जितने भी वर्ड्स हैं यही वाला फीचर्स बर्ड्स में भी देखा गया है। तो रेप्टाइल्स से ही बर्ड्स बना है, प्रूव हो चुका है। ओके, ये वाला फीचर्स Archaeopteryx में देखा गया, Archaeopteryx Reptiles में देखा गया कि उनका जो क्लेविकल्स हड्डी था वो आपस में फ्यूज़न करता है, फ्यूज़ होकर के एक साथ मिल करके वी शेप्ड बोन बनाता है, ठीक है, जिसको हम लोग, अ, फु-, फुरक्यूला बोन बोलते हैं। तो वी शेप्ड, we shape तरह का बोन होता है वो बनाता है। ये आपस में फ्यूज़न करते हैं ढेर सारे, उसके बाद ये बोन बनता है वी शेप्ड। ये वाला फीचर कहाँ पे प्रेजेंट था? Archaeopteryx में देखा गया, जो कि आज के वर्ड्स में भी देखा जाता है। तो ये सारे फीचर्स थे जो कि सिद्ध करते हैं, बताते हैं कि हाँ बर्ड का Origin कैसे हुआ है, ठीक है। दो चार पेज में आप लोग आंसर राइटिंग कर सकते हैं इतना में ही। ये तो शॉर्ट नोट्स था मेरा, अपने मन से अगर आप लिखने जाएं, कॉन्सेप्ट अगर समझ गए होंगे तो आप पाँच छः पेज भी लिख सकते हैं, वो आपके कॉन्सेप्ट क्लियरेंस पे डिपेंड करता है। अब कुछ और पॉइंट्स हैं जो देख लेते हैं, कुछ और थ्योरीज है। जैसे कि मैंने बताया जो ये हर वर्ड्स है वो कहा जाता है डायनासोर्स, यानी डायनासोर्स भी एक तरह के रेप्टाइल्स थे, तो डायनासोर्स से बर्ड्स की Origin हुई है ऐसा कहा जाता है। और डायनासोर्स कौन से एरा में पाया जाता था? तो मेसोजोइक एरा में पाया जाता था। मेसोजोइक एरा को ऐसा एरा माना जाता है, ऐसा टाइम पीरियड माना जाता है जिनमें सबसे ज़्यादा अडेप्टिव रेडिएशन देखा गया। Period of great adaptive radiation for various group of reptiles. Group of reptiles, जितने भी रेप्टाइल्स थे, कुछ ग्रुप रेप्टाइल्स के ग्रुप्स में बांटे गए, आपको भी पता है, क्योंकि रेप्टाइल्स के जब क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो ग्रुप वाइज ही तो पढ़ते हैं। तो कुछ रेप्टाइल्स के ग्रुप में इस एरा में, इस टाइम पीरियड में ग्रेट एडेप्टिव रेडिएशन देखा गया। फॉर एग्जांपल थीकोडोंटिया ग्रुप है एक, उनमें देखा गया। और वही धीरे धीरे क्या होता है, एवोल्यूशन होता है और वर्ड का Origin होता है, और क्या एडेप्टिव रेडिएशन होता है। तो ये मेसोजोइक एरा में देखा गया था।
और एंड सीडोसुशियंस, सीडोसुशियंस में कुछ एनिमल्स है, पिटोसोरिया, सॉरिशिया, ऑरेंथियोशिया। देखिए ऑरेंथियो मतलब क्या होता है, वर्ड होता है। ये सभी भी इनके पूर्वज माने जाते हैं। ये सभी एग्जाम्पल्स हैं, आपको लिखना चाहे तो लिख ले। इनमें एक चीज़ क्या देखा गया, ये एवियन के एंसेस्टर माने जाते हैं ये सभी। इनमें क्या देखा गया, इनके जो हड्डियाँ थी हल्की हल्की थी, और पंछी की भी हड्डियाँ, एवियन की भी हड्डियाँ हल्की हल्की होती है। फ्लाइंग रेप्टाइल्स थे ये, जितने भी नाम देख रहे होंगे, ये जो रेप्टाइल्स थे उड़ने वाले रेप्टाइल्स थे, रेप्टाइल्स जो थे उड़ने वाले रेप्टाइल्स थे। और आज की पक्षियाँ भी जो हैं उड़ने वाली होती है। लेकिन ये वाला जो दिया गया था सिद्धांत पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया था। माना जाता था, इनको भी माना जाता था पहले। ये सारी थ्योरी इनके रिजेक्ट क्यों हो गई? क्योंकि उनके अंदर विश बोन प्रेजेंट नहीं था। विश बोन मतलब वी शेप्ड बोन, अभी मैंने बताया था क्लेविसल्स आपस में फ्यूजन करते हैं, वी शेप्ड बोन बनाते हैं, वही वाली बात। वी शेप्ड बोन होना जरूरी है। अगर आप कह रहे हैं कि ये एनिमल, ये रेप्टाइल्स आगे चल के एवोल्यूशन होकर के वर्ड बना है, तो वो रेप्टाइल्स में क्या वी शेप बोन प्रेजेंट है कि नहीं, पहले देखो। अगर नहीं है तो ये थ्योरी गलत है। तो रेप्टाइल्स होने के लिए ये पॉइंट्स जरूरी होना चाहिए। अब कुछ थ्योरी है, ये मेजर तीन थ्योरी है वर्ड के Origin पे। तीनों थ्योरी आप लोग ध्यान रखिएगा, हम लोग डिटेल में नहीं पढ़ने जा रहे हैं, आप लोग को पढ़ना भी नहीं है डिटेल में। पहला जो थ्योरी है जिनको बोलते हैं आर्कियोसोरस एंसेस्टर। आर्कियोसोरस एंसेस्टर जो हमने अभी पढ़ा ना, Archaeopteryx, वो सारी इस थ्योरी का ही पार्ट था, ठीक है। आर्कियो आर्कियोसोरस एंसेस्टर, तो इनको हमने डिटेल में पढ़ लिया है। और ये देखिए प्रो एविस जो कि हाइलमैन के द्वारा दिया गया था, ये भी एक तरह का थ्योरी है जो कि बतलाता है कि हाँ ये जो बर्ड्स की Origin हुआ है कैसे हुआ है, ठीक है। तो ये इनके द्वारा दिया गया था, ये याद रखिएगा। फिर दो जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड थ्योरी है, जिसकी माध्यम सबसे सबसे ज़्यादा साइंटिस्ट इसको वैल्यू देते हैं, एक्सेप्टेड थ्योरी है, जिसको बोलते हैं diphyletic origin of birds and monophyletic origin of birds, ठीक है। दोनों का नाम से भी मीनिंग समझ में आ रहा होगा, डाईफाइलेटिक, मोनोफाइलेटिक। मोनो मतलब वन होता है, डाईफाइलेटिक मतलब दो होता है। तो डाईफाइलेटिक का जो मीनिंग होता है two lines of descent origin जिनमें पाई जाएगी उनको डाईफाइलेटिक कहेंगे। अभी two lines of descendant origin क्या होता है ये भी जानना होगा। तो डाईफाइलेटिक को समझते हैं two lines of descendant origin.
इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये कहना था कि जितने भी पुराने पक्षी जो उड़ नहीं सकते थे, फ्लाइटलेस बर्ड का एवोल्यूशन जो हुआ है, आज के जितने भी फ्लाइटलेस बर्ड है वहीं से आए हैं। सिंपल सा थ्योरी था, पुराने एंशिएंट फ्लाइटलेस बर्ड का एवोल्यूशन आज के जितने भी मॉडर्न फ्लाइटलेस बर्ड हैं उनसे हुआ है। तो एंड इसी थ्योरी में दूसरा चीज़ था, जितने भी उड़ने वाले पक्षी आज दिखते हैं उनके जो पूर्वज हुए होंगे वो भी उड़ने वाले ही हुए होंगे, ऐसा कहने कहना था इनका। तो देखिए फ्लाइटलेस एंसेस्टर थे आज के जितने भी मॉडर्न फ्लाइटलेस बर्ड हैं, जैसे कि ऑस्ट्रिच एग्जाम्पल है, मॉडर्न है, पाया जाता है, एक्सटिंक्ट नहीं हुआ है, ठीक है। तो फ्लाइटलेस एंसेस्टर से फ्लाइटलेस मॉडर्न फ्लाइटलेस बर्ड का उत्पत्ति हुआ है। फ्लाइंग एंसेस्टर से पूर्वज से ही आज के जितने भी उड़ने वाले पक्षी हैं उनका Origin हुआ है। ये डाई दो सिद्धांत हैं, डाइफाइलेटिक Origin है वर्ड्स का। मोनोफाइलेटिक में बस एक ही सिद्धांत दिया गया है, जितने भी पक्षी दुनिया में आज देख रहे हैं, जितने भी 5000 स्पीसीज पक्षी की जो पाई जाती है, चाहे वो फ्लाइटलेस हो या फ्लाइंग हो, ठीक है, चाहे वो ऑस्ट्रिच हो या पैरेट हो, दोनों जो आए हैं उनके जो पूर्वज हैं वो फ्लाइंग रहे होंगे, ठीक है, फ्लाइंग रहे होंगे पूर्वज। तो ये मोनोफाइलेटिक Origin है, इसको बहुत ज़्यादा वैल्यू दिया जाता है। तो ये दोनों थ्योरी था। I hope आपको थ्योरी समझ में आई होगी सारी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। इनके एडेप्टेशन देखते हैं, ये लोग फ्लाइट करने का जो मैकेनिज्म है वो हम लोग अगले वीडियोज़ में देखेंगे। Thank you for watching.